नमस्कार दोस्तों, Bihar Election चल रहे हैं। ऐसे में एक ऐसे नेता की, एक ऐसे Bahubali की बात करेंगे जो उत्तर Bihar का सबसे बड़ा Bahubali कहा जाता है। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं Vijay Kumar Shukla और मुन्ना शुक्ला की। जी हाँ, अपराध की दुनिया का जाना पहचाना नाम, लेकिन अब माननीय है। जी हाँ, Bahubali कहलवाना इन्हें कोई दिक्कत नहीं है। जैसे लोग Bahubali कहने वाले से कतराते हैं, अगर आप मुन्ना शुक्ला को Bahubali कहते हैं तो उन्हें कोई गुरेज नहीं है, ये सुनने से कोई दिक्कत नहीं है उन्हें कि कोई मुझे Bahubali कहता है। वो कहते हैं जनता का प्यार है, वो प्यार से कहता है मुझे। ऐसे में Bahubali मुन्ना शुक्ला के ऊपर आरोप क्या हैं? डीएम की हत्या का आरोप। ये ऐसे आरोप होते हैं जो आपने कम सुने होंगे किसी डीएम की हत्या का आरोप। जी हाँ, उसमें उनको सज़ा भी हुई, उनके साथ कई और आ, आ, नाम आया, Bihar के बड़े लोगों के ही नाम आए, जैसे कि Anand Mohan Singh का नाम, Surajbhan Singh का नाम, विधायक इखलाक का नाम, लवली आनंद का नाम, ऐसे कई लोगों के नाम आए जिसमें इन सबको जेल हुई और जो है जुर्म साबित हुआ इनके ऊपर, और जिसमें आनंद मोहन अभी तक उम्र कैद हुई है उनको। ऐसे में लवली आनंद और आ, मुन्ना शुक्ला यानी कि विजय कुमार मुन्ना शुक्ला, इन लोगों को आ, जो है थोड़े दिन बाद बेल पर और इससे थोड़ा उस पर जो है इनको दोनों को रिहा कर दिया जाता है। लेकिन मुन्ना शुक्ला राजनीति में भी एक बड़ा नाम बन चुके हैं। इस बार हालांकि टिकट नहीं मिला है, लेकिन आपको बता दूं निर्दलीय जो है उन्होंने लालगंज सीट से नामांकन दाखिल किया है। हालांकि इनके जीत के पूरे आसार दिख रहे हैं जो ज़मीन पर देखा गया। ज़मीनी नेता लगते हैं, बहुत गाड़ियों के काफिले से नहीं चलते हैं, बाइक से निकलते हैं, रैलियां करते हैं, लोगों से मिलते हैं, जनबल के साथ काफ़ी भीड़ इनके साथ रहती है और लोगों से एक मिलनसार रूप में दिखते हैं। हालांकि लोगों से पूछने पर लोग कहते हैं कोई Bahubali नहीं, बहुत अच्छे आदमी हैं। हो सकता है ये डर के मारे लोग कहते हैं, लेकिन लोग कैमरे पर ये जरूर कहते हैं कि कोई डर नहीं है। मुन्ना शुक्ला उत्तर Bihar के सबसे बड़े Bahubali कहे जाते हैं। मुन्ना शुक्ला शुक्ला के ऊपर डीएम का मर्डर का जो हत्या लगा का आरोप लगा वो तो लगा ही, मंत्री ब्रिज बिहारी की मौत का भी उनके ऊपर आरोप लगा था, उसमें भी कई लोगों के नाम साथ में आए। ऐसे में आपको बता दें मुन्ना शुक्ला जेल में रहते हुए Ph.D करते हैं, यानी कि डॉक्टरेट की उपाधि मिलती है, यानी कि माननीय मुन्ना शुक्ला जो कि विधायक जी हैं रहे हैं और फिर से नामांकन किया है उन्होंने निर्दलीय तौर पे, वो डॉक्टर मुन्ना शुक्ला हो जाते हैं, यानी कि उन्हें Ph.D की उपाधि मिल जाती है, वो भी जेल में रहते हुए वो Ph.D कर लेते हैं। उसके बाद आपको बताएं कुछ फ़ोटोज़ वायरल होते हैं मुन्ना शुक्ला के। मुन्ना शुक्ला जब जेल में रहते हैं, जेल में रहते हुए बार बालाओं के डांस करवाते हैं जेल में और वो फ़ोटो वायरल होते हैं। बहुत चर्चा का विषय रहता है कि जेल में रहते हुए एक अपराधी उसको डांस कैसे देखने को मिल रहा है, वहाँ पे कैसे जो है इस तरह के डांस हो रहे हैं जेल में। मुन्ना शुक्ला के ऊपर और कई तरह के आपराधिक मामले दर्ज हैं। करोड़ों की संपत्ति है, लगभग तेरह से चौदह करोड़ की संपत्ति का उन्होंने नामांकन में वो किया है। तेरह मुकदमे नहीं, पंद्रह करोड़ की संपत्ति और तेरह मुकदमे आज भी आपराधिक इनके ऊपर संगीन धाराओं में दर्ज हैं। ऐसे ही तमाम जो है आपको खबरें देंगे मुन्ना शुक्ला से जुड़ी हुई और भी, इसलिए चैनल।